Guys welcome back to my YouTube channel. दोस्तों दोस्तों आज का जो ब्लॉग है बिल्कुल लेटेस्ट ब्लॉग है, तो आपने वीडियो पूरी देखनी है और चैनल को सब्सक्राइब करना है और अपने दोस्तों के साथ वीडियो ज़रूर शेयर करनी है। तो दोस्तों इस वक्त मैं बिलासपुर स्वारघाट के पास कैंची मोड़ टनल नंबर वन से दूसरे पोर्टल में आ गया हूँ, यानी कि थापना टनल में। तो आप देख सकते हैं कि Kiratpur से लेकर जो ner chowk तक फोर लाइन बन रहा है उसका काम कितना होने को अभी काफ़ी है। और दोस्तों आप देख सकते हैं कि पीछे पहाड़ को काट कर इन्होंने इतना कार्य कर दिया गया है। और बाकी ये जो थापना टनल है उससे बाहर एक बड़ा सा खड्डा किया गया है और वहाँ पर फ्लाईओवर बनाया जा रहा है। चलिए आपको बताया जाए तो आपने वीडियो को पूरा देखना है दोस्तों, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना है ताकि मैं आप सभी लोगों को इन्फॉर्मेशन देता रहूं कि कहां कहां से ये road चल रहा है। road बिल्कुल कंप्लीट है, पर वो है पट्टा बराड़ी ब्रिज से लेकर zakat khana के जो पिछला मोड़ आता है उस तक। और zakat khana में भी अभी काम बहुत ज़्यादा पेंडिंग है। तो आज तीस मार्च थी, तो मैंने आप लोगों के लिए ये छोटा सा ब्लॉग शूट किया है। तो आप देख सकते हैं ये बन रहा है फ्लाईओवर। पहले दोस्तों यहाँ पर इन्होंने खड्डा नहीं किया था क्योंकि कंपनी का मानना था कि अगर फ्लाईओवर नहीं बनाएंगे तो टनल का जो दूसरा पोर्टल है उस पे गाड़ियों की जो गति है वो सही से नहीं चल पाएगी। तो यानी कि आप इस रास्ते से जो सिंगल साइड वाला रास्ता है तो आप देख चेक कर सकते हैं पीछे। और दोस्तों इस टनल के पास bhagchaal pull भी बन रहा है जिसका काम अट्ठाईस साल हो गए पर अभी तक वो पुल नहीं बना। उस पुल को बनने से दोस्तों जो धनी पत्थर साइड के लोग हैं, मरोत्तन साइड के लोग हैं, उन लोगों का विकास होना था और बरठी अट्ठाईस किलोमीटर की दूरी कम होगी। ये जीतराम कटवाल जी का एरिया है सारा, जो कि झंडूता विधानसभा केंद्र के एमएलए जी है। तो बहुत ज़्यादा राजनीति हुई इस bhagchaal pull पर, पर अभी कार्य प्रगति पर है। और दोस्तों आपने वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है। और झंडूता से नंदनगराव वाला जो पुल बन रहा है वो भी bhagchaal pull को ही क्रॉस करेगा। तो कैंची मोड़ से bhagchaal pull की जो दूरी है वो तीन किलोमीटर की दूरी है। और ये टनल टू का फर्स्ट पोर्टल है जिसका नाम है थापना टनल। और वीडियो मैं आगे भी डालूंगा, तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब।